हेलो एवरीवन, मैं हूं आपकी दीपशिखा और आप देख रहे हैं Deepshikha's lifestyle Decoration। तो आज की वीडियो में हम जो है रिपब्लिक डे से रिलेटेड एक बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बनाने वाले हैं अपने कान्हा जी के लिए, जिसके लिए मैंने बकरम का कपड़ा लिया हुआ है और उसमें बीच से फोल्ड करने के बाद कुछ इस तरह का डिज़ाइन पहले एक साइड ही ड्रॉ किया हुआ है। अब इसको पहले कैंची से कट कर लेंगे। अब देखिए, जितने बड़े भी आपके ठाकुर जी हैं उतना बड़ा ही आपको बकरम का कपड़ा चाहिए होगा और इस तरह की डिज़ाइन उसके ऊपर आपको बना लेनी है और कट कर लेनी है। अब ये कटिंग हमारी देखिए एक तैयार हो गई है। अब इसमें सेंटर में भी हमें थोड़ा सा छोटा सा कट लगाना होगा, जिससे कि हम इस ड्रेस को आसानी से अपने ठाकुर जी को पहना सकें। अब इसको भी चलिए कट कर लेते हैं। तो बहुत ही आसान तरीका मैं आपको बता रही हूँ बनाने का, जिससे कि आप मिनटों में फटाफट सुंदर सी ड्रेस बना के तैयार कर लेंगे। अब जैसे कि हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज होता है उसमें तीन ही कलर होते हैं, तो उन्हीं कलर को चूज़ करके ही हम इस ड्रेस को बनाएंगे, जो कि 26 जनवरी के ओकेज़न पे उनको पहनाना बहुत ही अच्छा लगेगा। अब ये सेम उसी कलर का देखिए कट कर लिया है, नारंगी कलर का भी कपड़ा, और थोड़ा सा बकरम से बड़ा कट करना है, जिससे कि बैक साइड में इसको टर्न करके फोल्ड कर देंगे तो जो हार्ट शेप हमने कट किया है इसकी फिनिशिंग अच्छी आ जाएगी। अब इसको आप सिल भी सकते हैं और चिपका भी सकते हैं, जैसा भी आपको सही लगता है। तो आसपास किनारी हमने अच्छे से कवर कर दी है। अब ये बीच वाला जो पार्ट है इसको भी हम कट करेंगे, लेकिन बकरम से थोड़ा सा बड़ा कट करना, जिससे कि ये फोल्ड होके कवर कर सके। अब आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये ग्रीन कलर की फ्लावर वाली लेस, स्पेशली मैं फ्लावर वाली यूज़ कर रही हूँ, जिससे कि ये देखने में और भी सुंदर लगेगी और सेम टू सेम मैच भी होगी 26 जनवरी से रिलेटेड। तो ये पूरा चारों तरफ इसको आप सिल सकते हैं क्योंकि ये फैब्रिक की ही है। अभी आप मेरे हाथ में एक छोटे-छोटे से फ्लावर देख रहे होंगे, ये दो तरह से लग जाते हैं। अगर आप सुई धागे से लगाना चाहेंगे उससे भी लग जाएंगे, चिपकाना चाहें तो वो भी हो जाएगा। तो मैं क्या है इसको फैब्रिक ग्लू से इस लेस के सेंटर में बीचों बीच चिपका रही हूँ और ये दोनों मैंने मैच करते हुए ही लिए हुए हैं। जो लेस को जो फ्लावर आपको दिख रहा है सेम उसी डिज़ाइन के ही ये छोटे-छोटे से फ्लावर हैं, जो कि शायद प्लास्टिक के बने हुए हैं। तो हमारा जो कॉम्बिनेशन है वाइट का, केसरिया रंग का और ऑरेंज कलर का, नारंगी रंग का, वो हमारा जो है मैच हो जाएगा। तो ये बीचों बीच देखिए इस तरह से सारे चिपका दिए हैं मैंने। उसके बाद देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में। आ, मुझे नहीं पता कि आपको कैमरे में एग्जैक्ट कैसा दिख रहा होगा, लेकिन ये रियल में बहुत ही प्यारा लग रहा था। अब मैंने बनारसी कपड़ा ग्रीन कलर का कट किया हुआ था, पतली पतली पट्टी कट की थी, जिसको दोनों साइड से फोल्ड करके और इस तरह से मैंने बनाया हुआ है। तो दोनों एक ही साइज़ की आपको पट्टी कट करनी है और ऊपर से सिल्वर कलर की कोई भी लेस आपके पास हो या सितारे हों, आप उस पर चिपका दीजिए। अब इसको वी जैसे बनाते हैं हम, वी नेक की तरह इस साइड चिपकाना है।
और सेम इसी तरह से क्रॉस करते हुए भी दूसरे साइड भी चिपकाना है, दोनों साइड सेम करना है। अब हमने जो बीच में सेंटर में जगह बनाई है अपनी ड्रेस में कान्हा जी को पहनाने के लिए, उसी में हम इसको एडजस्ट करके चिपकाएंगे। और देखिए ये वी नेक बनाया हुआ है इस तरह से, तो क्या है कि पीछे साइड जब हम रखेंगे ना तो उसको अंदर की तरफ से चिपकाएंगे, पर जब बाहर जिस साइड से हम कान्हा जी को पहनाएंगे उस साइड आपको ये बाहर रख के ही चिपकानी है, जिससे कि जब वो पहन के बैठेंगे तो ऐसा लगेगा कि आपने उनको ड्रेस के साथ में ही एक हार भी पहनाया हुआ है। क्योंकि ये लेस देखिए इस तरह से आ रही है कि एक हार का लुक देगी। अब जो छोटे-छोटे से फ्लावर और भी थे उसको ऑरेंज कलर के फैब्रिक में ठीक हार्ट का जो शेप बनाया हुआ है ड्रेस का, उसी के शेप से मैच करते हुए पूरे में इस तरह से चिपका देना है। फेविकॉल से भी आसानी से चिपक जाएगा। तो हमारी 26 जनवरी स्पेशल जो ड्रेस है अपने कान्हा जी की, वो बन के तैयार हो गई है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि आपको ये ड्रेस कैसी लगी है, और जो बनाने का तरीका है जितना आसान हो सकता था उतना आसान मैंने आपको बताया हुआ है। तो फटाफट जल्दी से बना लीजिए क्योंकि 26 जनवरी में बहुत ही कम टाइम रह गया है। और आप अगर पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं, मेरी वीडियोस को देख रहे हैं, तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करना है। सभी वीडियोस आपके साथ शेयर होती रहेंगी। Thanks for watching this video, please share this.